Hello and welcome to the studio. Week का आखिरी दिन है फ्राइडे एंड इंटेलेक्ट डिज़ाइन को आज के दिन हम ट्रेड करें। कैश सेगमेंट का ये एक स्टॉक है एंड शॉर्ट साइड की तरफ हमने इसके अंदर अपनी एक पोजीशन बनाई है। ऑलरेडी ये स्टॉक काफ़ी चल चुका है, जैसे कि डाउन से अप साइड की तरफ जो हम देख रहे हैं तो इस स्टॉक के अंदर एक अच्छा मूव आया है। देखिए करीब पाँच परसेंट ये स्टॉक चला है। हम इसको ट्रेड कर रहे हैं रिवर्सल्स। प्राइस जब अप साइड की तरफ गया तो थोड़ा बहुत इसके अंदर रिट्रेसमेंट आ सकता है। हम जस्ट उस रिट्रेसमेंट के लिए इंटेलेक्ट को आज के दिन ट्रेड कर रहे हैं। आज एक अच्छा सा चैप्टर हम आपके साथ शेयर करेंगे रिवर्सल्स का, जिसमें रिवर्सल्स के कुछ साइन आपको हम समझाने की कोशिश करेंगे। तो दो चीज़ें होंगी आज की वीडियो में, जो हम लाइव ट्रेड एग्जीक्यूट करें रिवर्सल्स के थ्रू कर रहे हैं, इसको भी समझेंगे एंड रिवर्सल्स के और कौन से साइन होते हैं उनको भी समझेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू एंड अब आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं इंटेलेक्ट के ट्रेड एग्जीक्यूशन से। देखिए यहाँ पर जब मेरा प्राइस अप साइड की तरफ गया था तो ये वाली कैंडल हमारी एक इंपॉर्टेंट कैंडल बनी थी, 925 की कैंडल। प्राइस जब तक 925 पर रहा कोई बात नहीं, इसके ऊपर में निकल के गया। बट यहाँ से देखिए क्या हुआ, कैंडल्स ने अपने हाइस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, हम लोग शुरुआत किस, किस चीज़ को एनालाइज करें यहाँ पर, रिवर्सल्स को कैसे हम लोग देखेंगे। कोई भी एक कैंडल देखिए, यहाँ से ऐसे प्राइस ने अपने हाइस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। इस कैंडल के हाई को ब्रेक किया गया और फिर हाइस प्रोटेक्ट हो रहा है। सबसे पहला हाई प्रोटेक्शन हमारा 945 पर, इसके बाद में 950। यहाँ से देखिए लोज मेरे ब्रेक हो रहे हैं। अब लोज ब्रेक होते होते यहाँ पर आपके ग्रीन कैंडल्स फॉर्म होने शुरू हो गए। जस्ट हमने क्या किया कि अपना जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया है सात सौ ग्यारह रुपये अस्सी पैसे पर हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट है। यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक हम लोग ओपन कर लेते हैं। ओके, तो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। परफेक्ट। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है हमारा 8000 प्लस के अराउंड हम प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं और 1000 क्वांटिटीज़ को शॉर्ट किया हुआ है सात सौ ग्यारह रुपये अस्सी पैसे पर, seven double one point eight zero. देखिए प्रॉफिट्स इंक्रीज हो रहे हैं एंड मूवमेंट काफ़ी अच्छी हो रही होगी इधर इंटेलेक्ट। ओके, अच्छा मूव आ रहा है। एंड हम जो सबसे पहला टारगेट अपना मान करके चल रहे हैं नाइन फिफ्टीन की कैंडल का हाई प्राइस अगर यहाँ तक गिरता है तो अच्छा खासा प्राइस का प्रॉफिट हमें देखने को मिल जाएगा, लगभग दस या बारह हज़ार रुपये। और अगर प्राइस नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर गया तो फिर अच्छा प्रॉफिट मिलेगा, लगभग चलने देते हैं इसको, अभी से नहीं कि इतना मिलेगा इतना मिलेगा, जितना मिलेगा देखा जाएगा। फिलहाल नाइन फिफ्टीन का वेट करेंगे और इसके नीचे अगर प्राइस जाएगा तो वहाँ से फिर हमें रिवर्सल्स फाइंड करने होंगे। रिवर्सल वगैरह है, सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है, lower and high time frame, ये सारी चीज़ें मिला जुला करके आपको एक नया ट्रेड एग्जीक्यूट कर। तो ये ट्रेड हम लोग अपना चलने देते हैं, इस लाइन को डिलीट कर देते हैं एंड ये हमारा स्टॉप लॉस है। ओके, अब एक बार अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं एंड ट्रेड बुक में हम लोग देखेंगे आज दो ऑर्डर हमारे लगे हैं, दो या तीन ऑर्डर होंगे।
यहाँ पर देखिए इंटेलेक्ट का एक ऑर्डर है, जबकि हमने बाइंग के लिए अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। थाउजेंड क्वांटिटीज़ ही थी और यहाँ से हम बाहर निकल गए थे बिकॉज कुछ डायरेक्शंस के भी कन्फ्यूजन्स हो रहे थे यहाँ पर, एंड जिस प्राइस पर हम इसके अंदर एंटर होना चाहते थे प्राइस वहाँ से बहुत ऊपर भाग गया था। और इसके बाद में फिर हमने इंटेलेक्ट को जो ट्रेड किया वो रिवर्सल्स के लिए ट्रेड किया। उम्मीद है थोड़ा बहुत प्रॉफिट हमें आज के दिन देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में फिर जो दूसरा स्टॉक हमारे पास था एफ एस एल, एफ एस एल के अंदर भी हमने साढ़े छः हज़ार क्वान्टिटी को अपना ऑर्डर लगाया, बट जिस प्राइस पर हमें चाहिए था नहीं मिला, कैंसिल कर दिया उसको। इसके बाद में फिर से इंटेलेक्ट को ही हमने एनालाइज किया एंड इंटेलेक्ट हमको ठीक जगह पर लगा कि जहाँ से ये रिवर्स हो रहा था डाउन साइड की तरफ, हमने इसके अंदर थाउजेंड क्वान्टिटीज़ फिर से शॉर्ट कर दी। सात सौ ग्यारह रुपये अस्सी पैसे पर हमने शॉर्ट किया एंड बाई साइड में इसका जो स्टॉप लॉस लगाया है सात सौ पंद्रह, seven one five point five zero पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। तो ओवरऑल ये अपना आज का trading सेटअप है एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है पोजीशन बुक में एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के अराउंड हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं। तो सबसे पहला टारगेट अभी हमने जैसा आपसे कहा कि नाइन फिफ्टीन, और अगर ये नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर आया तो अच्छा मूवमेंट हम लोगों को देखने को मिलेगा। कोई बड़ा मूवमेंट होता है या फिर हम कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। Traders, जिस तरह की एक्सपेक्टेशन हमारी थी प्राइस को लेकर के कि एक रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर देने के बाद में एंड 925 की रेंज के अंदर वापस से जब प्राइस आ गया है तो देखिए मॉर्निंग से भले ही प्राइस हमारा साइडवे है या मार्केट ओवरऑल जब आप निफ्टी को देखो तो देखोगे या ओवरऑल जब आप निफ्टी को देखोगे तो एक साइडवे मूवमेंट में है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अगर हम इंटेलेक्ट के ऊपर ही फोकस करें तो इंटेलेक्ट ने बेशक देर से थोड़ा मूवमेंट दिया, बट हाँ मूवमेंट हमारे डायरेक्शन में मार्केट ने शो किया। 915 का हाई सबसे पहला हमारा टारगेट था और प्राइस एग्जैक्ट हमारा 915 के हाई की रेंज के अंदर आकर के अब ट्रेड कर रहा है। अगर हम सही हैं और प्राइस ने सेम डायरेक्शन में अपना मूव कंटिन्यू रखा तो हमें एक अच्छा मूव और एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। फिलहाल इस वक्त का जो प्रॉफिट है देखिए ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हम इसके अंदर बने हुए हैं, थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड मूवमेंट्स काफ़ी बड़े हो रहे हैं। कैश सेगमेंट के स्टॉक्स में बस अगर हमें ट्रेड करना है तो यहाँ पर मूवमेंट आपको बड़े देखेंगे। यही रीज़न है कि इतना ज़्यादा चलने के बाद भी हम इंटेलेक्ट को ट्रेड कर। कल की जो क्लास हुई थी शाम की, उसमें हमने क्यों इतना ज़्यादा चल गए स्टॉक्स को हम ट्रेड करें इसके ऊपर भी हमने डिस्कशन किया था, और क्यों नहीं करना चाहिए इसके भी ऊपर डिस्कशन किया था। सो आई होप कि आज के स्टेट से कल की क्लास के जितने भी मेंबर्स होंगे उनको काफ़ी कुछ यहाँ पर लाइव example के थ्रू समझने को मिला होगा। दूसरी चीज़, अब क्योंकि 915 का हाई हमारा फर्स्ट टारगेट था आज के लिए, वहाँ तक प्राइस हमारा पहुँच चुका है, तो अब हमारा नेक्स्ट मूव क्या होगा देखिए यहाँ से हम देखेंगे कि प्राइस के अंदर अगर कोई रिवर्सल्स होते हैं तो हम six ninety eight point three five पर एग्जिट करने की कोशिश करेंगे, और अगर प्राइस कंटिन्यू अपनी इस मूव को रखता है तो अच्छा प्रॉफिट हमें देखने को मिलेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा रिस्क हम लेंगे एंड जो भी हमारा प्रॉफिट चला है थाउजेंड क्वांटिटीज़ के साथ हम अपने स्टेट को कंटिन्यू रखना चाहेंगे आगे की तरफ। सो ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड का अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है। थोड़ा सा वेट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर मूवमेंट हमें किस तरह का मिलेगा। नाइन फिफ्टीन का हाई हमारा टारगेट था और इस वक्त जो मेरा प्राइस है नाइन फिफ्टीन की रेंज के नीचे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर प्राइस ने फाइनली क्लोज कर दिया है वन ट्वेंटी फाइव की कैंडल ने, और प्राइस ने काफ़ी अच्छा मूव यहाँ पर हम लोगों को दिखाया। इस वक्त का जो प्राइस का मूवमेंट चला है six ninety eight point one zero के अराउंड है, यानी कि नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर, और जो प्रॉफिट हमारा इस वक्त का हो रहा है थर्टीन थाउजेंड एंड सेवन हंड्रेड का प्रॉफिट हमारा चल रहा है।
सो अब ऐसा हमको लग रहा है कि यहाँ से हमें अब बाहर निकलना चाहिए, बिकॉज अब जो मूवमेंट वगैरह है ठीक है, अच्छे मूवमेंट हो रहे हैं, बट हमें यहाँ से बाहर निकलना चाहिए बिकॉज कभी भी मार्केट यहाँ से अप साइड की तरफ पलट सकती है। बहुत ज़्यादा मात्रा में बायर्स अप साइड की तरफ आए थे, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्या हुआ था, जब आप माइन्यूट प्राइस एनालिसिस करोगे, ये ओपनिंग और यहाँ से प्राइस हमारे इतनी स्पीड से नीचे की तरफ गिरा था और गिरने के बाद में फिर ये ऊपर में जाकर के क्लोज हो गया। मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग ओपनिंग गैप अप के साथ में प्रीवियस थ्री टू फोर डे का हाई मार्केट ने ब्रेक किया था। जब आप डे टाइम फ्रेम पर देखोगे इसको एक दो तीन चार, और यहाँ से भी देख रहे हैं तो प्रीवियस कई दिनों का हाई मार्केट ने ब्रेक किया, मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग ओपनिंग इसने शो की थी हमें। और जब हम फाइव मिनट पर आ रहे हैं तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, एक gap up opening, down side की तरफ प्राइस का मूवमेंट और यहाँ से अचानक से रिजेक्शन आया और प्राइस ऊपर। तो ये जो पूरा जोन हम मार्क करके चल रहे हैं ये एक बायर्स के जोन, यहाँ पर इस वाले लेवल पर हम प्राइस को होल्ड कर सकते हैं, ऐसा कुछ डर वाली बात नहीं है। लेकिन अब निकलना चाहेंगे बिकॉज हमने जहाँ से ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था और इस वक्त जहाँ पर प्राइस है एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमें मार्केट शो करे, fifteen thousand six hundred and fifty rupees के अराउंड प्रॉफिट हमारा चल रहा है फिफ्टीन। तो अब निकलते हैं ऑर्डर बुक में आते हैं, मे भी हो सकता है यहाँ से प्राइस भी और नीचे जाए, हो सकता है और नीचे चला जाए प्राइस हमारा। बाहर निकलते हैं यहाँ से। सबसे पहले यहाँ पर अपना हम लोग ऑर्डर बुक में गए, स्टॉप लॉस ऑर्डर जो है हमारा वो कैंसिल करेंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल हो चुका है। वापस से position book open, sixteen thousand five hundred and fifty rupees price, ठीक है, अभी नीचे जा रहा है six nine five point one five, six nine five point one five लीजिए ऑर्डर लगा दिया, सक्सेसफुली प्लेस्ड। और अब प्राइस का उस जगह पर आने का हम वेट करेंगे। ओके, जितना ऑर्डर था हमारा सारा का सारा यहाँ पर निकल चुका है। और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है, जितना प्रॉफिट हम लोगों ने बुक किया है sixteen thousand six hundred and fifty rupees का हमारा प्रॉफिट है। और ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं, thousand quantity six ninety five point one five, six ninety five point one five, order जो एग्जीक्यूट किया था six one one point eight zero, six one one point eight zero. Perfect. So आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर अपना ख़त्म करते हैं। वेट कराया प्राइस ने बेशक, बट <laughs> उस वेट का एक अच्छा रिजल्ट हम लोगों को देखने को मिला। और जो रेशियो है वन इशू फोर से ज़्यादा का ही रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको यहाँ पर अचीव हुआ। Hello and welcome to the studio traders. आज के इस वीडियो में हम लोग Trend Reversal के तीन सबसे अच्छे पॉइंट्स के बारे में समझेंगे, उसको देखने की कोशिश करेंगे कि किसी भी एक ट्रेड के अंदर हम बने हुए हैं या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में कैसे हम समझ सकते हैं कि यहाँ से प्राइस मेरा टर्न हो सकता है। हमने डाउन साइड की तरफ अगर कोई ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो वो अप में चेंज हो सकता है या फिर अप में ट्रेंड हो चुका है, इसके सिग्नल्स हमें कैसे मिलेंगे। और यही चीज़ आपकी हेल्प करेगी एक नया ट्रेड भी एग्जीक्यूट करने में। तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में समझेंगे हम लोग। दूसरा पॉइंट होगा, आज हमने जिस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया है उस ट्रेड के अंदर हमारी क्या एनालिसिस थी, कितना क्या प्रॉफिट हमने बुक किया, stop loss, entry, stock selection, उसका हमने किस तरह से trend आइडेंटिफाई किया और overall higher and lower time की प्राइस एनालिसिस क्या थी। काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपना कोई भी फीडबैक है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए हम तक पहुंचा सकते हो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करना। Thanks and let's get into the video. तीन तरह से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला है हमारा प्राइस स्ट्रक्चर। प्राइस स्ट्रक्चर क्या है इसके ऊपर अभी डिस्कशन करते हैं।
सेकंड है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज में एक इंटरेस्टिंग पॉइंट होगा, जैसे कि मूविंग एवरेज काफ़ी लोग 9 मूविंग एवरेज, 15, 21 इस तरह की जो काफ़ी trend में मूविंग एवरेजेस होती हैं उनका यूज़ करते हैं। लेकिन एक्चुअली अगर हम देखते हैं तो इंट्राडे के अंदर 5 मिनट्स में कुल 75 कैंडल्स बनती हैं। इसके ऊपर 75 कैंडल्स को लेकर के मूविंग एवरेज को हम किस तरह से यूज़ करेंगे इसके ऊपर एक डिस्कशन करेंगे, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये। और अपना जो सबसे फेवरेट है हायर टाइम फ्रेम। शुरुआत करते हैं प्राइस स्ट्रक्चर से। ये अपना प्राइस स्ट्रक्चर है। सबसे पहली चीज़ जो ये lower low lower highs lower low lower highs side में अगेन हायर हाई हायर लोस, ये जो हम आपको बोल रहे हैं कोई पहली बार आप लोग नहीं सुन रहे होगे, ना ही पहली बार हम ये चीज़ आपको बता रहे हैं। इससे पहले काफ़ी बार आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा, हो सकता है कि आप इसका यूज़ भी करते हो। एक्चुअल जब हम इसको रीड करने के लिए जाते हैं तो कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स होते हैं। हम बिल्कुल बेसिक से ना समझते हुए उन प्रॉब्लम से स्टार्ट करते हैं कि लोअर लोज या फिर लोअर हाइस, इनको एक्चुअल हम रीड अगर हम करना चाहते हैं किस तरह से कर सकते हैं, कैसे ये हेल्पफुल होंगी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अपने ट्रेड में हम इसको किस तरह से यूटिलाइज करेंगे। ड्राइंग्स में समझने के बाद हम चलेंगे चार्ट के ऊपर एंड charts में जो छोटी-छोटी चीज़ हम बताएंगे उसको भी देखने की कोशिश कीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मार्केट ने एक लोअर लो लगाया एंड इसके बाद में प्राइस ने लोअर हाई लगा दिया। जब भी कोई प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरेगा या फिर अप साइड की तरफ जाएगा तो वो बिल्कुल इस तरह से नहीं गिर जाएगा। डायरेक्शन हमेशा प्राइस का ये होता है, पहले वो गिरेगा, रिट्रेसमेंट या फिर कहें कि करेक्शन अगेन कंटिन्यू करता है प्राइस। ये जो अप साइड की तरफ रिट्रेसमेंट या करेक्शन आता है ना, ये होता है मेरा लोअर हाई। इसकी खास बात ये होती है कि प्राइस अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पाता और यहाँ से ये अपने लोज को ब्रेक करता है। नेक्स्ट जो मूव होता है, बहुत ज़्यादा चांस होता है कि जिस सपोर्ट को प्राइस ने ब्रेक किया था यहीं पर प्राइस अपना एक रेजिस्टेंस लेगा। दैट्स वाई ये हमारा लोअर हाई कहलाता है, क्योंकि यहाँ से हाइस को ब्रेक नहीं किया है एंड लोज को प्राइस के अंदर फिर से डिमांड बढ़ जाती है कि वो लोज को ब्रेक कर सकता है। अब यहाँ पर अगेन एक रिट्रेसमेंट, प्राइस यहाँ से मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा, एक करेक्शन और प्राइस ने वापस अपना सपोर्ट डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। प्राइस जब तक हमारा एक डायरेक्शन में डाउन साइड की तरफ गिर रहा है उसके अंदर लोज ब्रेक होने की उम्मीद हमेशा बढ़ी रहती है। देखिए इसी एक चीज़ में, इसी अगर हम क्वेश्चन बोलें तो इसी क्वेश्चन में आपके आंसर्स हैं। अगर प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है तो ये अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है, और जब भी प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर चुका है तो ऐसा नहीं वो अचानक से आपके हाइज ब्रेक करने लगेगा, बिल्कुल एक जादू की तरह हो गया, लीजिए अब यहाँ से आप बाई कर लीजिए, ऐसा नहीं होगा। आपने डार्बस बॉक्स का नाम सुना होगा, क्योंकि कहीं पर भी अगर आपने देखा या फिर पढ़ा होगा तो इस तरह से आपको सिखाया जाता है कि प्राइस सीधे इसने एक लो लगाया और यहीं से इसका डायरेक्शन चेंज हो गया। होता ही नहीं कभी ऐसा, कभी नहीं होता है। आप देख लीजिएगा, अक्सर ये होता है कि जो थ्योरिकल नॉलेज आपको पढ़ाई जा रही है या बुक्स में जो चीज़ें आपको बताई पढ़ाई जा रही हैं, एक्चुअल मार्केट उससे बिल्कुल अलग है। हाँ, वो दिखाया चाहे जैसे भी जा रहा हो, एक्चुअल नॉलेज से रिटेलर को बहुत कोशिश की जाती है उसको अलग रखने की। ये आपके ऊपर है, आपके एफर्ट के ऊपर है। अगर आप एफर्ट लगाओगे तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी, कोई भी आपको बताएगा या सिखाएगा नहीं। हमारे पास जितना है उतना एक्सपीरियंस हम शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं, बट ये आपको अपना एफर्ट लगा करके मार्केट में समय दे करके सीखना होगा।
हमारे पास भी लिमिटेड चीज़ें हैं, हम कुछ बहुत बड़ा एक्सपीरियंस होल्ड नहीं कर रहे हैं कि हम पच्चीस साल का, तीस साल का एक्सपीरियंस होल्ड कर रहे हो। हमारे पास हमें कुछ लिमिटेड नॉलेज है। हाँ डे बाई डे ऐसा होगा कि हम जब ट्रेड करते जाएंगे तो उस ट्रेड से कुछ ना कुछ सीखेंगे, कुछ पढ़ रहे हैं। अगर हम किसी प्रोजेक्ट के ऊपर वर्क करें तो उससे हमें जो भी एक्सपीरियंस मिल रहा है थोड़ा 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 पॉइंट्स हम लेते चले जाएंगे और आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन ये आपको भी इसके अंदर एफर्ट दिखाना होगा, रियल नॉलेज की तरफ आपको बढ़ना होगा। अब जब बात आती है रियल नॉलेज की तो हमें फ़र्क करना पड़ जाता है, अच्छा रियल क्या और अनरियल क्या है। अनरियल वो हर चीज़ जहाँ पर आपको एक शॉर्टकट दिखाया जाता है, अनरियल होता है, वो रियलिस्टिक नहीं है। कहीं पर भी किसी की भी बात सुनकर के अगर आपको ऐसा लग रहा है, अंदर से अगर ऐसा फील होता है ये तो आसान, इससे जल्दी हो जाएगा, ये जो जल्दी वाली फीलिंग अंदर से आ रही है ना, आप समझ लेना कहीं ना कहीं ये इशारा होता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। बच सकते हो आप इससे, समय देना ही पड़ेगा मार्केट को। फिलहाल ये अपना टॉपिक नहीं है आज का, हम लोग फोकस करते हैं आज के अपने स्ट्रक्चर के ऊपर। अब प्राइस जैसे हमारा डाउन साइड की तरफ गिरा, इसके अंदर एक जो सेकंड मूव आता है वो होता है साइडवे का। ऐसे मार्केट बिल्कुल गिर करके अपना trend चेंज नहीं कर लेगी कि लीजिए फटाक से चेंज हो गया, नहीं। अब यहाँ से इसके अंदर एक सेकंड मूव आता है, प्राइस जो हमारा साइडवे होता है। एंड इस साइडवे मूव के बाद में, अब ये साइडवे मूव कितना हो सकता है, हो सकता है तीन चार पाँच कैंडल का हो, होगा, मे बी बड़ा भी हो सकता है और ये छोटा भी हो सकता है, लेकिन होगा ज़रूर। अब यहाँ से प्राइस के अंदर का डायरेक्शन अप साइड की तरफ होता है, अप से डाउन साइड की तरफ जब ये प्राइस गिर रहा था हमारा तो लो को ब्रेक कर रहा था। अब जब ये ऊपर जाने लगेगा तो ये अपने हाइस को ब्रेक करने की कोशिश करेगा, या फिर यहाँ पर जो इसके हाई लगे होंगे इसको ये ब्रेक करेगा। इस तरह से प्राइस अपना डायरेक्शन चेंज करता है। अब क्योंकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Trend Reversal की, हम किस तरह से इसको ले सकते हैं कि प्राइस जब गिर रहा है अपने लोज को ब्रेक कर रहा है और जैसे ही प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करने लग जाए, इसका मतलब कि इसके अंदर के डायरेक्शंस चेंज हो रहे हैं। अब हमें जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करना है कोशिश करेंगे हम कि वो बाई साइड का हो, बिकॉज यहाँ पर मार्केट अपने सपोर्ट्स को, अपने लो पॉइंट्स को प्रोटेक्ट कर रही है और हाइज को ब्रेक करने की कोशिश कर रही है। तो जहां पर भी प्राइस ने लोअर हाइज लगाते हुए डाउन साइड की तरफ मूवमेंट लिया था, अब यही लोअर हाइज आगे चल करके आपके लिए एक रेजिस्टेंस की तरफ वर्क करेंगे। और जैसे ही मार्केट हमारे किसी भी रेजिस्टेंस पॉइंट को, बिकॉज जो स्टॉप लॉस का एरिया होता है वो होता है ये रेजिस्टेंस पॉइंट, जब स्टॉप लॉस जाते हैं ना, जब भी स्टॉप लॉस उठेंगे एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। ये तो बात हो गई कि प्राइस ने लोअर लोज लोअर हाइस लगाते हुए किस तरह से अपना trend चेंज किया। एग्जाम्पल में हम दोनों ही चीज़ें लेंगे, लोअर हाइस लगाते हुए जब प्राइस अपना trend चेंज करेगा या फिर प्राइस जब हायर हाई हायर लोज लगाते हुए अपना trend चेंज करेगा, उसको भी देखेंगे। अब जो पॉइंट्स अभी हमने आपको बताया उसको और इन charts को कोरिलेट करने की कोशिश कीजिए। यहाँ से देखिए प्राइस ने एक लो लगाया, एक हाई लगा, अगेन एक लो लग गया, अगेन एक हाई लगा, एक लो एक हाई, एक लो एक हाई, लो हाई। यहाँ पर क्या हो रहा है बेसिकली कि प्राइस अपने लोज को, इन पॉइंट्स को ब्रेक करता हुआ डायरेक्ट डाउन साइड की कंडीशन हमको शो कर रहा है और अपने हाइस को पूरी तरह से प्रोटेक्ट करने की कोशिश। यहाँ पर देखिए एक भी बार प्राइस ने अपने हाई को ब्रेक नहीं किया है और अपने लोज को ब्रेक करता चला है। पूरी तरह से एक डाउन trend है, मतलब कि प्राइस अपने लोज को ब्रेक कर रहा है। जब तक ये लोज को ब्रेक कर रहा है और जब तक ये अपने हाइस को ब्रेक नहीं करता, कंडीशंस हमेशा इसकी डाउन साइड की रहे। और जैसे ही प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करने लग जाता है, हम ये मान के चल सकते हैं कि प्राइस का trend यहाँ से चेंज हो सकता है। मतलब जिस trend में, जिस डायरेक्शन में वो डाउन साइड की तरफ या फिर अप साइड की तरफ जा रहा है, क्योंकि यहाँ से हाइस या फिर लोज ब्रेक होने लग गए हैं, लोज बचने लग गए, प्रोटेक्ट होने लग गए और हाइस ब्रेक होने लग गए, इसका मतलब कहीं ना कहीं इसके अंदर एक अप मूव आने की संभावना बढ़ जाती है। ये तो बात हुई कि प्राइस हमारा सीधे डाउन साइड की तरफ गिरा। अब क्योंकि यहाँ से मार्केट ने एक हाई ब्रेक किया, इसके आगे क्या हो सकता है? अब यहाँ पर देखिए क्या है, सेम चार्ट है अपना अडानी पोर्ट्स का, जो डेट हम लोग देख रहे थे अभी फर्स्ट जून देख रहे थे एंड ये सेकेंड जून है। सेकेंड जून के दिन क्या हुआ है कि प्राइस ने लो हाई, ये फर्स्ट जून का है, जिस तरह से भी लोज और हाईज हमने बताए। अब यहाँ से मार्केट ने अपना एक हाई ब्रेक किया, यहाँ से प्राइस के अंदर हाइस ब्रेक होने लगा और प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ आया। जो एक साइडवे मूव की बात अभी हमने आपसे की थी कि प्राइस मेरा अप से डाउन साइड की तरफ गिरा है एंड इसके बाद में प्राइस के अंदर एक साइडवे मूव, कुछ समय के लिए प्राइस का ये साइडवे मूव आपको शो करेगी ही करेगी मार्केट, ऐसा होता है। हो सकता है ये आधे घंटे के लिए हो, एक घंटे के लिए हो, पाँच छः सात कैंडल्स हो, बट होना तय होता है। अब यहाँ पर देखिए ये साइडवे मूव, अब यहाँ से मार्केट ने अपने हाइस को ब्रेक करना स्टार्ट किया, अपने हाइस को ब्रेक करना शुरू किया यहाँ से, मतलब प्राइस ने अपना प्रीवियस एक हाई ब्रेक किया। सेकंड को मार्केट ने क्या किया, एक ओपनिंग दी अप से लेकर के डाउन साइड की तरफ एंड इसके बाद में प्राइस ने मेरा लास्ट डे का हाई ब्रेक किया। सेकंड जून को प्राइस मेरा अप साइड की तरफ ओपन होता है, डाउन साइड की तरफ आता है। बट देखिए आप एक चीज देखोगे कि प्राइस ने अपना लो, प्रीवियस डे का ये जो लो लगा था इसको प्रोटेक्ट किया, डाउन साइड की तरफ ये नहीं आया और अगेन इसने अपना हाई ब्रेक कर दिया। अब देखिए क्या हो रहा है, जो लास्ट trading सेशन में नहीं हुआ था, अपने हाइस को प्राइस प्रोटेक्ट कर रहा था, यहाँ से प्राइस ने अपना हाई ब्रेक कर दिया लो और यहाँ से फिर इसके डायरेक्शंस चेंज हो गए। प्राइस जब तक अपने लोस को ब्रेक करता चला जाएगा और हाइस को प्रोटेक्ट करेगा डाउन साइड की तरफ, जब प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करने लगेगा और अपने लोस को प्रोटेक्ट करेगा, इसका मतलब इसका जो डायरेक्शन है ये अप साइड। छोटी सी चीज़ है, याद रखिएगा, ये सिर्फ एक बार कोई भी वीडियो देख लेने से समझ में नहीं आएगा जब तक आप इसको live market में प्रैक्टिस नहीं करोगे। कुछ अगर डाउट होता है, क्वेश्चन होता है, कमेंट्स बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हो। कोई भी आपको क्वेश्चन होगा तो उसका रिप्लाई करने की हम पूरी की पूरी कोशिश करेंगे, कोशिश नहीं करेंगे हम उसका रिप्लाई करेंगे। कोई भी ऐसा क्वेश्चन हम देखते हैं कि जिसका जेन्युइन क्वेश्चन है या फिर आंसर देना चाहिए, हम ज़रूर से ज़रूर उसका रिप्लाई करते हैं। प्राइस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग अप डायरेक्शन में जाते हुए मार्केट में किस तरह से रिवर्सल्स आते हैं और कैसे हम लोग उसको फाइंड कर सकते हैं। अभी हमने देखा था डाउन साइड की तरफ जब मार्केट गिरे उसमें अप मूव कैसे आया, और अब जब ये अप साइड की डायरेक्शन हमें शो कर रही है मार्केट, तो डाउन साइड की मूवमेंट को किस तरह से हम लोग कैसे सिम्टम्स हमको मार्केट दिखाती है गिरने से पहले उसको देखेंगे। यहाँ से देखिए प्राइस एक बहुत स्मूथ इसने अप डायरेक्शन हमको शो किया है, हाई लो हाई एंड इसके बाद में डायरेक्शन देखिए सीधे हाई की तरफ गया अपना, अगेन फिर यहाँ पर लो, फिर हाई लो, और ये प्राइस पूरी तरह से मेरे लोस को प्रोटेक्ट करता हुआ चल रहा है, यहाँ से मेरे लोस को प्रोटेक्ट करता हुआ चल रहा है और हाइस को ब्रेक करता हुआ चला जा रहा है। देखिए हाइस को ब्रेक कर रही है मार्केट। इसके आगे के दिन क्या होगा, इसके आगे की तरफ क्या हुआ होगा, 27, 30, 31, मतलब लगातार तीन चार दिन तक मार्केट हमारी अप डायरेक्शन में रही है। रैमको सीमेंट का चार्ट है ये। अब ये रैमको का नेक्स्ट मूव है। यहाँ तक जैसे भी देखा था इससे पहले के चार्ट में कि प्राइस ने एक अप मूव शो किया था, ये अपनी लास्ट कैंडल थी। इसके बाद में देखिए प्राइस ने क्या किया, एक लो लगाया, एक हाई लगाया एंड यहाँ पर प्राइस ने अपने लो को ब्रेक कर दिया इस एक जगह। और जब प्राइस ने अपने लो को ब्रेक किया, इसके बाद में देखिए प्राइस फिर अपने हाइज को प्रोटेक्ट करने लगा। जो भी अपने हाइज हैं मार्केट उसको प्रोटेक्ट करी। सबसे पहला हाई ये, इसके बाद में एक हाई हमारा ये लगा और फिर प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ लगातार गिरता चला जा रहा। गिर गया, दूसरी बात है, गिरने से पहले इसने सिम्टम्स हमें किस तरह के दिखाए हैं, इस चीज़ को समझिए। एक अप मूव आया था ना, अब ये डाउन साइड की तरफ देखिए प्राइस ने अपने एक लो लगाया है, ये लो मेरा डाउन साइड की तरफ ब्रेक होता है और दूसरी चीज़ हाई प्रोटेक्टेड है। और हमने क्या कहा था कि प्राइस जब एक हाई मूव लगा चुकी होगी या फिर डाउन साइड का मूव लगा चुकी होगी तो यहाँ पर आपको साइडवे मूव दिखेगा, जो कि इस जगह पर दिखा हमें। और एक साइडवे मूव के बाद में प्राइस ने एक डाउन साइड का मूव शो किया। समझ पा रहे हैं किस तरह से सारे पॉइंट्स, सारी कैंडल्स एक दूसरे से कोरिलेट होकर के चलती हैं, जुड़ती हुई चलती हैं। ये तो हो गई बात प्राइस स्ट्रक्चर की कि स्ट्रक्चर के माध्यम से हम किस तरह से देखेंगे। और अब आता है मूविंग एवरेज। अब टोटल कैंडल्स जो हमारी इसके अंदर होती हैं 75 कैंडल्स होंगी 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें। इसलिए यहाँ पर हम लोग 75 मूविंग एवरेज का यूज़ करेंगे। 75 मूविंग एवरेज का यूज़ किस तरह से होगा, आप लोगों को मूविंग एवरेज लगा लेनी है एंड उसकी सेटिंग में जा करके जो लेंथ है, लेंथ को हम लोग कर देंगे 75। इस तरह से आपके पास लाइन बन करके चली आएगी। आप सभी लोग जानते होंगे मूविंग। अब ये जो 75 नंबर की मूविंग एवरेज, हमें देखना ये है कि प्राइस जब हमारा इस मूविंग एवरेज के ऊपर में trend करेगा, मेरे लिए ये एक अप trend होगा और ये प्राइस के trend को समझने में बहुत हेल्प करेगा आपकी, बहुत ज़्यादा कारगर तरीका है। फिर से हम बोलेंगे प्रैक्टिस, सिर्फ एक वीडियो देख लेने भर से या एक दो चार्ट के ऊपर प्रैक्टिस कर लेने भर से काम नहीं चलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स पर प्रैक्टिस करो, मार्केट को समय देने की कोशिश करो। हाई और लो, जब प्राइस आपका आपकी इस मूविंग एवरेज के ऊपर में ट्रेवल करेगा तो एक तरह से ये अप trend होगा। और जैसे ही प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आकर के ट्रेड करने लगता है और अपने लोज को ब्रेक करने लगता है, ऐसा नहीं है कि प्राइस अभी तक आपका डाउन साइड की तरफ ट्रेवल कर रहा था और अचानक से ये अप साइड की तरफ गया और इसका trend चेंज हो जाएगा, नहीं। अप में जाने के बाद प्राइस अगर अपने हाइस को ब्रेक करने लग जाता है इसके अप साइड में, तब हम लोग ये मान करके चल सकते हैं कि प्राइस का जो मूवमेंट है ये अप में अप कंटिन्यू रह सकता है कुछ समय तक। और वो समय क्या होगा कि जब तक प्राइस अपने लो के नीचे आकर के अपने लोस को ब्रेक ना करने लगे, मतलब अपने मूविंग एवरेज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करके क्लोजिंग ना देने लगे। मींस 75 मूविंग एवरेज के नीचे बनने वाले लोस को प्राइस जब तक ब्रेक ना करने लगे। बहुत सिंपल सी चीजें देखिए, बहुत कॉमन, बहुत इजी टू यूज लैंग्वेज में हम आपको ये सारी चीजें बता दें। इसका भी चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। ये 75 की मूविंग एवरेज है। यहाँ पर आप देखिए 75 मूविंग एवरेज लगी हुई है, अंबुजा सीमेंट का ये चार्ट है।
प्राइस जब हमारे लेवल के ऊपर, प्राइस के स्विंग्स जब तक ब्रेक होते रहेंगे और प्राइस हमारा इस मूविंग एवरेज, इस 75 मूविंग एवरेज के ऊपर रहेगा, इसके डायरेक्शंस को हम यही मान करके चलते हैं कि प्राइस इंट्राडे के अकॉर्डिंग, इंट्राडे के सेशंस में हमें एक अप मूव शो करेगा। कब तक? जब तक प्राइस मेरे लोस के नीचे हमारे स्विंग्स को ब्रेक ना करने लग जाए। प्राइस अगर मेरा अप साइड की तरफ है तो इसके अंदर एक अप trend चालू है। किसी भी स्टॉक को जब आप ट्रेड कर रहे हो और डाउन साइड की तरफ आपको लग रहा है कि 75 मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस हमारा ट्रेवल कर रहा है और अब ये 75 मूविंग एवरेज के अप में जाकर के अपने हाइस को ब्रेक करने लग गया, निकल सकते हो आप। इस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं Trend Reversal के तौर पर। ये तो हुई बात अप trend में। अब जरा 75 को डाउन साइड की तरफ देख लेते हैं। जेएसडब्ल्यू का ही चार्ट है, 75 मूविंग एवरेज। प्राइस हमारा 75 मूविंग एवरेज के नीचे की तरफ ट्रेवल कर रहा है, अप से डाउन साइड की तरफ, और देखिए यहाँ से इसके स्विंग ब्रेक हो रहे हैं। प्राइस हमारे स्विंग को ब्रेक करता चला रहा है। कब तक इसका ये trend हम मान सकते हैं कि डाउन trend में रह सकता है? जब तक प्राइस हमारा इस रेंज के ऊपर में ना निकल जाए। अभी हमने आपसे कहा ना कि प्राइस मेरा अप में गया तो इसका ये मतलब नहीं है कि ये प्राइस हमारा अप trend में हो गया। अप में जाने दीजिए, जब तक प्राइस अप में जाने के बाद में हमारे स्विंग्स को ब्रेक नहीं करने लगेगा तब तक हम यही मान करके चलेंगे कि प्राइस के जो trend है वो डाउन साइड की तरफ ही आपको शो कर रहा है। इससे काफ़ी सारी हेल्प मिलेगी। किसी भी स्टॉक को आपको ट्रेड करना है, आपको लग रहा है आपका प्री डिफाइंड व्यू ऐसा है कि प्राइस की जो मूवमेंट है वो आज के दिन वीक होने वाली है, मतलब कि प्राइस मेरा गिरने वाला है। अब इसी में अगर हमें ये कंफर्मेशन मिल जाए कि प्राइस मेरा 75 मूविंग एवरेज के नीचे की तरफ होना चाहिए या 75 मूविंग एवरेज के नीचे की तरफ ट्रेवल कर रहा है, हम बहुत आसानी के साथ अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट दोनों को साथ में लेकर के। और ये सिर्फ और सिर्फ स्टॉक्स के अंदर ही नहीं, अगर आप डेरिवेटिव्स में भी काम कर रहे हो, Nifty, bank Nifty, option future, उसमें भी बहुत अच्छी तरह से वर्क करता है। मूविंग एवरेज काफ़ी समय से, काफ़ी लंबे समय से Traders का एक काफ़ी अच्छा टूल रहा है। पर्सनली हम इसको यूज़ नहीं करते बिकॉज इसके अलावा बहुत सारे टूल्स हैं अपने पास जिससे कि हम लोग Trend Reversals को देखते हैं, लेकिन ये कुछ बेसिक टूल्स हैं, बेसिक भी बोल सकते हो और मेजर भी बोल सकते हैं इनको। अगर आप इसका यूज़ करते हो तो बहुत सारी आपको हेल्प इससे मिलेगी, प्रैक्टिस में आसानी होगी आपकी। आप लोग इसका यूज़ करो, प्रैक्टिस करो पहले। एग्रेशन में आकर के एकदम से क्वांटिटीज़ नहीं बढ़ा देनी होंगी, इस चीज़ का याद रखिएगा और ज़रूर से ज़रूर इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अपने एग्रेशन में आकर के कोई भी मूवमेंट नहीं कर देना है। पहले प्रैक्टिस, अपने स्तर पर खूब सारी प्रैक्टिस इसके अंदर कर लीजिए, फिर रियल ट्रेड में जाकर के आप इसका यूज़ कीजिएगा। और अब बात करते हैं अपने थर्ड पॉइंट की। और अब बारी आती है हमारे सबसे फेवरेट हाई टाइम फ्रेम। ये मेरा पर्सनली सबसे फेवरेट है बिकॉज हमें इसी के ऊपर एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हम बोल सकते हैं कि लंबे समय से हम इसके ऊपर अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं। हाई टाइम फ्रेम देखना बहुत आसान है। जैसे कि एक ये लेवल है, ये है वन डे टाइम फ्रेम। हमारा प्राइस डे टाइम फ्रेम के उस लेवल पर जहां पर प्राइस बार बार मेरा सपोर्ट ले रहा है, जैसे कि 1 2 थ्री फोर, यहाँ पर प्राइस मेरा सपोर्ट ले रहा है और काफ़ी बार इसने यहाँ से सपोर्ट लिया है। अब क्योंकि प्राइस मेरा इस लेवल पर ट्रेड कर रहा है, अगर प्राइस मेरा गिरते गिरते हमारे इस हायर टाइम फ्रेम के लेवल पर आता है जहाँ से प्राइस ने ऑलरेडी काफ़ी बार सपोर्ट लिया है, बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं कि अगर प्राइस गिरते हुए हमारे इस लेवल तक आता है तो यहाँ से इसके अंदर एक ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। अभी तक जो प्राइस अप में जा रहा था हमारा, अब उसके अंदर के जो डायरेक्शंस हैं वो चेंज हो रहे हैं। जैसे प्राइस मेरा अप से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, गिरते गिरते हमारी एक बेस लाइन पर आ गया, एक सपोर्ट पर आ गया। अब यहाँ से फिर से इसको सपोर्ट मिले, जिस तरह से ये तीन से चार बार अप साइड की तरफ गया है, बहुत ज़्यादा चांस होते हैं मार्केट कंडीशंस को देखते हुए। ऐसा नहीं कि आप नेकेड कर दो कुछ भी। अगर यहाँ से प्राइस में अप साइड की मूव होती है तो आपको ये मालूम होगा पहले से कि हमारे पास एक ऐसा लेवल है जिसको कि हम ऑलरेडी ऑब्जर्व कर रहे थे। इस तरह से क्या होता है ना कि डे टाइम फ्रेम पर कोई भी एक सपोर्ट हम लोग ड्रॉ करने के बाद में लोअर टाइम फ्रेम पर जब प्राइस वहाँ पर आता है तो अच्छी तरह से सिग्नल्स हमको मिलते हैं जिसको कि हम ट्रैक कर सकते हैं। उसका यूज़ अपने एक ट्रेड को पॉजिटिव वे में मोड़ने के लिए कर सकते हैं। एक चीज़ आपने देखी होगी, आज का जितना भी अपना कॉन्सेप्ट इसके अंदर हमने volume का यूज़ नहीं किया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसको कि पब्लिकली हम इस तरह से बता नहीं सकते, कुछ अपनी लिमिटेशंस भी होती हैं। अब इसी के अंदर जब हम लोग वॉल्यूम्स का यूज़ करेंगे, देखिए हम आपको छोटी सी एक चीज़ बताते हैं कि ये हो गया, इसका एग्जाम्पल charts के ऊपर तो फिलहाल नहीं, लेकिन थ्योरेटिकल आप समझने की कोशिश कीजिएगा और charts पर इसको फाइंड कीजिएगा खुद से कि एक ये अपना लेवल है, इनको लाइंस के थ्रू लेते हैं। लास्ट trading सेशन में मार्केट ने हमारा जो मूव दिखाया था वो इस तरह से दिखाया था, अप साइड की तरफ अप में मूव दिखाया था, बट जो वॉल्यूम्स आई थी हमारी, ये कंफर्मेशंस होते हैं, बट जो वॉल्यूम्स आई थी हमारी वो लो है, कुछ इस तरह की वॉल्यूम्स है लास्ट trading सेशन में, लास्ट डे में।
लो का मतलब।
अब हम अगर आज के लिए इसको ट्रेड करना चाहते हैं, ये बांट दिया हमने दो पार्ट्स में, अब आज के लिए अगर हम ट्रेड करना चाहते हैं तो आप देखोगे कि यहाँ पर वॉल्यूम्स जो प्रीवियस डे में जितनी भी वॉल्यूम्स हमारी आई है, मॉर्निंग में इसके अंदर वॉल्यूम्स के हैवी ब्रेकआउट होंगे, मतलब अच्छे खासे ब्रेकआउट हो जाएंगे 9:45 से पहले पहले। वो 9:15 पर भी हो सकते हैं, 9:20, 25, 30, 35, 40, 45 तक हो सकते हैं। और इतने बड़े वॉल्यूम्स के चेंज के बाद में प्राइस जब हाई से लो की तरफ गिरने लग जाए, जब प्राइस मेरा हाई से लो की तरफ गिरेगा ना, तो बहुत बार ऐसा होगा कि अभी तक प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करता हुआ चला जा रहा था, लेकिन जब यहाँ से प्राइस मेरा लोस को ब्रेक करेगा, क्योंकि प्रीवियस डे से ज़्यादा की volume है और प्रीवियस डे में मार्केट ने हाइस को ब्रेक किया था और अभी इसका trend मेरा चेंज हो रहा है, बहुत हद तक चांस ऐसा होता है कि प्राइस फिर पूरे दिन अपने हाई को ब्रेक नहीं कर पाता। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं ये, माइन्यूट प्राइस एनालिसिस जब आप करोगे बहुत छोटे स्तर पर आकर के, क्योंकि ऐसा नहीं कि weekly, daily, monthly, yearly time frame के ऊपर आप देख रहे हो। अगर हमें इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो बहुत ज़्यादा चांस रहेगा कि डे टाइम फ्रेम आपको बहुत सपोर्ट करेगा और लोअर टाइम फ्रेम पर फाइव मिनट्स की कैंडल, जनरली और अक्सर जो हम यूज़ करते हैं फाइव मिनट्स के। तो ये जो आपको प्राइस एनालिसिस करनी है वो फाइव मिनट के अंदर करनी है, फाइव मिनट्स के टाइम। प्रीवियस डे से volume ज़्यादा और प्रीवियस डे में मार्केट ने जो स्ट्रक्चर दिखाया था आज उसका जस्ट अपोजिट, प्रीवियस डे में हाई ब्रेक हो रहा है और आज इसका लो ब्रेक हो रहा है, हाई प्रोटेक्ट हो रहा है, volume कल से ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा चांस होता है कि प्राइस उसी डायरेक्शन में आपका गिर जाए। डे टाइम फ्रेम पर अभी जो चीज़ हमने बताई है उसको चलिए अभी हम लोग देखते हैं सीधे एग्जाम्पल के तौर पर। ये अडानी पोर्ट का चार्ट है डे टाइम फ्रेम का विदाउट volume, क्योंकि यहाँ पर अभी सिर्फ जो हमें देखना है वो प्राइस को देखना है। तो देखिए प्राइस की जो मूवमेंट है, ये ब्लू बॉक्स आप देख रहे होगे पर्पल वाला, यहाँ पर प्राइस किस तरह से मेरा कंसोलिडेट हुआ है, मतलब कि ये अप में रहता है। जब प्राइस हमारा इस वाली लाइन से अप में जाता है तो ये अच्छा खासा मूवमेंट दिखा रहा है हमें अप साइड की तरफ। अगेन जब ये प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आता है तो प्राइस हमारी इस रेंज के पास पहुंचने के बाद में फिर से सपोर्ट लेता है, मतलब कि यहाँ से बाइंग जनरेट होती है और इसके बाद में फिर से ये अप साइड की तरफ और एक गिर जाता है नीचे की तरफ। जिस तरह से यहाँ पर प्राइस ने हमें एक बाइंग दिखाई थी, एक जंप आया था, वैसे ही लास्ट टाइम जंप आया था जब अडानी पोर्ट्स ने एक लाइफ टाइम हाई लगाया था 925 के लेवल के ऊपर में जा, और लाइफ टाइम हाई के बाद में वापस से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर गया। और अगेन अब ये जो अप साइड की डायरेक्शन हमें शो कर रहा है वही लेवल है जहां से प्राइस अगेन एंड अगेन मेरा अप डायरेक्शन हमें शो करता है। ये डे टाइम फ्रेम का लेवल है। अब क्योंकि डे टाइम फ्रेम के लेवल पर यानी कि हाई टाइम फ्रेम के लेवल पर हमारे पास एक सपोर्ट है। सेम चीज़ को जब हम लोग फाइव मिनट में देखेंगे, बहुत ज़्यादा चांस है कि जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, तो हमें एक अच्छा Trend Reversal का सिग्नल मिलता है, क्योंकि ये तो अप डायरेक्शन का है और ये सपोर्ट पॉइंट है। जब आप रेजिस्टेंस मार्क करोगे तो आपको रेजिस्टेंस में भी इसी तरह के सिग्नल्स और इसी तरह के सिम्टम्स नज़र आएंगे, charts चाहे जो हो, Price Action हर जगह सेम होगा। आप इस एक चीज़ को ज़रूर ध्यान रखना कि आपको आप इस एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना कि आपका काम है एक हायर टाइम फ्रेम पर या यूं कहें कि लोअर टाइम फ्रेम पर भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस डिफाइन करना और ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह भी वही होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी कहीं से भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, कितने पर भी हमें माल मिल रहा है हम उठाते चले जा रहे हैं उसको। ये प्रोफेशनलिज्म नहीं है। प्रोफेशनलिज्म की ज़रूरत भी बहुत कम ही लोगों को पड़ती है। प्रोफेशनलिज्म की ज़रूरत उसको नहीं है जो कि शॉर्टकट फाइंड कर रहा है। प्रोफेशनलिज्म की ज़रूरत उसको नहीं है जिसको कि पेशेंस नहीं, जिसके अंदर पेशेंस नहीं है। पेशेंस का मतलब कि आप दो दिन, तीन दिन, चार दिन काम के पांचवें दिन ही आपको सब कुछ चाहिए, तो आपको प्रोफेशनलिज्म की ज़रूरत नहीं है। अगर प्रोफेशनलिज्म लेना है तो जैसे सभी फील्ड्स में प्रोफेशनलिज्म हासिल करने में समय लगता है, Stock Market में भी प्रोफेशनलिज्म हासिल करने में समय लगता है। ये एक रात का काम नहीं है।
शायद एक या दो वीडियो में पहले भी हम ये बात आपको बता चुके हैं। आपको डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आपको एडवोकेट बनना है, आपको आपको एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, आपको एक हार्डवेयर इंजीनियर बनना है, आपको कोई भी, अगर किसी भी चीज़ में, किसी फील्ड में आपको म्यूजिशियन बनना है, आपको डांसर बनना है, आपको एक्टर बनना है, रातों रात कोई नहीं बन जाता। एक बहुत लंबा स्ट्रगल चाहिए होता है और इतने स्ट्रगल के बाद में फिर प्रोफेशनलिज्म आता है। एक ही काम को बार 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 दोहराते चले जाना, फिर करना, फिर दोहराना, फिर दोहराना, दोहराते चले जाना, repeat and repeat repeat repeat. इस चीज़ की परवाह ना करते हुए कि इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, जस्ट उसको रिपीट करते चले जाना, तब जाकर के प्रोफेशनलिज्म आता है। वो जो परफेक्शन होता है ना, वो प्रोफेशनलिज्म है। परफेक्शन और प्रोफेशनलिज्म में ज़्यादा फर्क नहीं है। आप जितना ज़्यादा परफेक्ट होते जाओगे उतना ही ज़्यादा प्रोफेशनल की फील्ड में आप चलते चले जाओगे आगे की तरफ। तो इसीलिए हमने कहा ना, यहाँ परफेक्शन भी या प्रोफेशनलिज्म भी बहुत सभी लोगों के लिए नहीं है, बहुत कम लोगों को चाहिए। जो कि इतना स्ट्रगल, स्ट्रेच, स्ट्रेस को बोलें कि होल्ड कर सकते हैं, वही प्रोफेशनल बन पाएगा। बाकी तो सिर्फ बातें हैं, हवाबाजी है कि दो साल तीन साल मार्केट में काम कर लिया, अपने आप को प्रोफेशनल बोलने लग गया। ऐसा होता नहीं है। जितना हो सके जम के मेहनत कीजिए, जितना हो सके जम के पढ़ाई कीजिए। आप आपकी फील्ड में, जिस फील्ड में आप काम करो ना, उस फील्ड में कौन-कौन लोग हैं, आज से पहले 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल, 100 साल पहले कौन से लोग थे जो कि मार्केट के अंदर काम कर रहे थे, उनके काम करने का तरीका क्या था, उनकी लाइफस्टाइल क्या थी, वो लोग क्या सोचते थे, किस तरह से प्राइस को रियलाइज करते थे, ये सारी चीज़ें आप पकड़ने की कोशिश करो। ऐसा नहीं है कि ग्रीन कैंडल देख करके बाई हो गया, हम अपनी बातों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेच कर रहे हैं। चलिए फिर कभी ये सारी चीज़ें करेंगे। एंड अभी जो चीज़ें हमने आपको बताई हैं, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। देखिए डे टाइम फ्रेम के एनालिसिस है, अभी इसको हम लोग फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर लेकर के चलते हैं। और इससे पहले हम लोगों ने देखा था कि डाउन साइड की तरफ जिस तरह से प्राइस ने अपने सपोर्ट्स को डिफाइन किया, गिरने के बाद में यहाँ से प्राइस के अंदर एक रिवर्सल आ रहा है। अब से डाउन साइड की तरफ फिर मेरा प्राइस गिरा और यहीं से रिवर्सल्स आए। अगेन देखिए एक लाइफ टाइम हाई यहाँ से लगाया, कहाँ से, किस जगह से, डे टाइम फ्रेम के support level, high time frame से। और एक लाइफ टाइम हाई लगा देने के बाद में प्राइस मेरा फिर से गिरा और कहाँ से रिवर्सल्स आए, डे टाइम फ्रेम के सपोर्ट पॉइंट से। जब आप लोग डे टाइम फ्रेम पर एक सही लेवल ड्रॉ करोगे तो आपको वहां से भी रिवर्सल्स देखने को मिलेंगे। मूविंग एवरेज से भी आप रिवर्स फाइंड कर सकते हो। जितने भी मेथड्स अभी तक हमने आपको बताए हैं, प्राइस स्ट्रक्चर एक बहुत अच्छा माध्यम है प्राइस के स्ट्रक्चर्स को देखते हुए ट्रेंड्स को समझने का। तो जितनी भी चीज़ें बताई हैं इसका विशेष ध्यान रखिए। आई होप कि जितने छोटे छोटे पॉइंट्स अभी तक हमने आपको बताए हैं, आपके मन में अगर आपके दिमाग में एक भी पॉइंट सही से बैठ गया हो तो ये वीडियो बनाने का जो मेरा पर्पस है वो पूरा होता है। अब हम लोग मिलेंगे फिर से अपने नेक्स्ट trading सेशन में। तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.